हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और मैं आ गया हूँ आपके लिए लेकर एक नया चार्जिंग केमिकल। ये देखिए, ये है वाइट फास्फोरस। मेरे हिसाब से यह है वाइट फास्फोरस और इसकी मदद से हम लोग इसमें जो है चार्ज करके दिखाएंगे आपको कि इसमें राइस कैसे खींचता है। और बॉटल में जो देख रहे हैं वो है मैग्नेटिक, वाइट मैग्नेटिक ऑयल। इस, इन दोनों की मदद से आपको दिखाएंगे राइस पुलिंग और एंटी आयरन कैसे बनाया जाता है। तो देखिए, ये इसी पात्र में हम लोग बनाएंगे। देखिए, इसी के बस नीचे वाला ही जो जगह है इसी में हम लोग केमिकल को चढ़ाएंगे, क्योंकि पूरा में केमिकल चढ़ाने में बहुत मेहनत है और बहुत पैसा लग जाएगा। देखिए, इसको ऐसे रख देंगे। अब ये है वाइट मैग्नेटिक ऑयल, इसे हम लोग एक सिरिंज की सहायता से निकालेंगे और इसमें डालेंगे। तो दोस्तों, इसे चार्ज करने के लिए 4000 वोल्ट का ज़रूरत पड़ेगा, जो कि एक डिवाइस है जो 4000 वोल्ट आपको निकाल के देगा। इस डिवाइस के ज़रिए हम लोग इसे चार्ज करेंगे। आइए पहले मैग्नेटिक ऑयल निकालते हैं। और ध्यान रहे, इसे आपको घर में ट्राई नहीं करना है अगर आपको अच्छा से नहीं समझ में आता है तो, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक हो सकता है। देखिए, इसके चारों ओर डालेंगे और जैसे हम लोग इसमें डालेंगे इसमें एक रासायनिक प्रक्रिया होगी। देखिए, ये देखिए, इसके चारों ओर धीरे धीरे करके हम लोग डालेंगे। और ये कुछ ज़्यादा हो गया। तो दोस्तों, ये बहुत डेंजर चीज़ है, इसे बहुत सावधानी से इसे, इस प्रक्रिया को करना है। और मैं यही चाहूँगा कि अगर आपको नहीं उतना नॉलेज है तो ये, ये घर में बिल्कुल ट्राई नहीं करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बचा हुआ जो मैग्नेटिक ऑयल है वो भी अब इसमें हम लोग डाल देते हैं। तो दोस्तों याद रखिए, किसी को भी कभी भी फार्मूला और केमिकल के नाम पे अकाउंट में पैसा मत डालिएगा, क्योंकि कोई आपको देगा नहीं। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, इस वीडियो में भी बोल रहा हूँ। बोलने के बाद भी कितने लोग अकाउंट में पैसा डाल देते हैं और फंस जाते हैं। तो ये चीज़ का विशेषकर ध्यान रखिएगा, कोई आपको फार्मूला नहीं बताएगा कि कैसे करके चार्ज किया जाता है। जब तक कि आप सामने से जाके नहीं लो, आपको पैसा नहीं डालना है। तो चलिए अब हम लोग दिखाते हैं कि इसे इस बैटरी की मदद से कैसे इसे चार्ज करना है। यह है वो बैटरी, इसे पहले कनेक्ट करना है इस प्रकार से। देखिए, लगभग इसका केमिकल नीचे में है और इस बैटरी की सहायता से और इस डिवाइस की सहायता से इसमें जो 4000 वोल्ट को प्रवाहित करना है, जिससे वो केमिकल जो है इसमें एब्जॉर्ब हो जाए और धोने के बाद भी इससे ना जाए, इसमें इसका जो क्वालिटी है वो बरकरार रहे। देखिए, अब इसे हम लोग 4000 वोल्ट इसमें प्रवाहित करेंगे। देखिए, अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें से बहुत ज़ोर से चिंगारी निकल रहा है और इसी प्रकार इसे चार्ज किया जाता है। और चार्ज करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे जो है ये लगभग पाँच इंची से ये राइस को अपने ओर खींचेगा। तो दोस्तों, चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और लाइक कर दें। इस प्रकार का वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लाता रहूँगा। और मुझे वीडियो लाने में काफ़ी लेट हो जाती है क्योंकि बहुत मुश्किल से पता चलता है कि कहाँ पे बनता है और कहाँ पे केमिकल मिलता है, इसलिए मैं वीडियो जो है आने में, मेरी वीडियो आने में टाइम लग जाती है। और चलिए वीडियो पे देखते हैं। ये देखिए, इसमें बस इस तरह का इसमें शॉर्ट देते रहना है। जब भी इस प्रकार का आप कार्य करें तो ग्लव्स पहन लें, क्योंकि इसमें 4000 वोल्ट होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है और ये बहुत डेंजर होता है आपके लिए। तो चलिए, अब इसका काम तो हो गया है ख़त्म और अब इसमें से निकालते हैं हम लोग, केमिकल को हटा देते हैं और जो है अच्छे से साफ़ सफाई करने के बाद हम लोग जो है देखते हैं कि कितना चार्ज हुआ है और कैसे इसको उपयोग में लाना है चार्ज होने के बाद। चलिए केमिकल हटा लेते हैं पहले। एक चीज़ आप लोग देख रहे होंगे, वाइट मैग्नेटिक ऑयल, ये नॉर्मली मिलता नहीं है। मेरे ख्याल से इसे ये लोग खुद से बनाते हैं और इस केमिकल की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता होती है NTRM फंक्शन को लाने में। तो पहले साफ़ कर लेते हैं बढ़िया से और इसमें हम लोग बिछाते हैं एक पेपर। चलिए पेपर बिछाते हैं। ये देखिए, इसमें मैंने मार्किंग किया हुआ है कि कितना दूर से जो है राइस को खींचेगा। इनका कहना है कि पाँच इंची से खींचेगा, तो चलिए पाँच इंची से ही हम लोग जो है इसमें राइस रख के देखेंगे कि खींचता है कि नहीं खींचता है। और इस राइस को हम लोग जो है धान से, जिससे चावल निकलता है, धान, ये देखिए ये धान है, इससे हम लोग जो है इस चावल को निकालेंगे। चावल फ्रेश होना चाहिए, इसमें लोहा से इसे नहीं निकालना है, जैसे मिल वेल का चावल इसमें नहीं चलेगा। चलिए फ़िलहाल तो अभी छः इंची में रखते हैं हम लोग। फिर इसे हम लोग पाँच इंच में घसकाएंगे और देखेंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दोनों साइड रखते हैं। ग्लव्स से ये धान छूटता नहीं, इसीलिए मैं एक हाथ का ग्लव्स खोल दिया हूँ। और अब चलिए लगभग छूट गया है। अब इसे हम लोग पाँच इंची तक पहुँचाते हैं और उसके बाद देखते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं। दोनों साइड से पाँच पाँच इंची पे रख के थोड़ा देर वेट करते हैं। देखिए काम कर रहा है। दोनों साइड से चावल जो है आपका इस पात्र की ओर आ रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार का वीडियो को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब आपको एन टी आर एन दिखाते हैं। देखिए ये ब्लेड बहुत बड़ा ब्लेड ले लिए हैं हम लोग, जबकि छोटा लेना चाहिए था, लेकिन इनका कहना है कि इसे भी ये फेंक देगा, थोड़ा सा कम दूरी से फेंकेगा लेकिन इसे भी ये फेंक देगा। तो चलिए एक बार इस पात्र को घसकाते हैं। ये बहुत पुराने समय की सुराही है और पुराने समय की जो ये चिराग जैसा दिख रहा है ये, इसमें क्या है, ये अलग धातु से बना होता था, इसलिए इसमें जो है केमिकल चढ़ाने में काफ़ी अच्छा चढ़ता है, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। ये देखिए, देखिए ब्लेड हल्का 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 घसक रहा है, थोड़ा ज़्यादा ताकत लग रहा है, लेकिन ये जो है काम कर रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और याद रहे किसी के अकाउंट में पैसा मत डालिएगा, नहीं तो आप ठगी के शिकार हो जाएंगे। इतना ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि कोई भी आपको मोबाइल पे ही आपको फार्मूला नहीं बताएगा, लोग फार्मूला बताने के नाम पे आपसे पैसा ले लेते हैं। तो इस चीज़ से सतर्क रहिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो।